नमस्कार, आप देख रहे हैं पहाड़ प्रभात और मैं हूं आपके साथ जागृति खंतवाल। बुलेटिन का आगाज करेंगे बड़ी खबर के साथ। बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आपको बता दें, Himachal में भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया गया है। 6 जिलों में बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने भारी बारिश की चेतावनी दी है और ऐसे में फ्लैश फ्लड को लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है। ये बड़ी खबर, बड़ी जानकारी, Himachal में भारी बारिश का अलर्ट जारी। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी रॉबिन शर्मा हमारे साथ जुड़ गए। रॉबिन, प्रदेश भर में ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है, किस तरह का मौसम और लोगों की जो परेशानियां हैं उसको लेकर के सरकार किस तरह से अलर्ट?
बिल्कुल जागृति, देखिए himachal pradesh लगभग आधे Himachal में आज जो है फ्लैश फ्लड को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। तकरीबन 6 ऐसे जिले हैं जहां पर फ्लैश फ्लड की चेतावनी मौसम विज्ञान केंद्र ने दी है और इसमें खास तौर पर जो जिले हैं उनके आपने आपको नाम बताऊं तो इसमें जिला चंबा, हमीरपुर, कुल्लू, मंडी, सिरमौर, शिमला, ये तमाम वो जिले हैं जहां पर आज फ्लैश फ्लड को लेकर जो है अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा जो यहाँ पर बरसात को लेकर भी अलर्ट पर है, कई जगह पर मध्यम स्तर से निम्न स्तर की और इससे कई स्थानों पर मध्यम स्तर से भारी बारिश होने की जो है संभावना मौसम विज्ञान केंद्र ने जताई है। बीते 3 दिनों से लगातार himachal pradesh में बारिश का क्रम बदस्तूर जारी है। ज्यादातर इलाकों में ऑरेंज अलर्ट जारी था, जिसके बाद कई इलाकों में जो है बारिश का असर देखने को मिला है। शिमला समेत कई इलाकों में बीती रात और बीते कल भारी बारिश दर्ज की गई है। लिहाजा आने वाले आज का जो 24 घंटे है इस दौरान भी भारी बारिश की जो संभावना है वो मौसम विज्ञान केंद्र ने जताई है और खासतौर पर कई इलाकों में फ्लैश फ्लड को लेकर जो है खास अलर्ट दिया गया और इसको लेकर प्रशासन ने भी लोगों को अब जो है एहतियात बरतने के जो है वो अपील कि लोग जो है नदी नालों से दूर रहें और इस तरह के जोखिम ना उठाएं, घर से बाहर किसी जरूरी काम से ही निकले। लिहाजा प्रदेश में फिलहाल जो अभी स्थिति बनी हुई है उसके मुताबिक मौसम एक बार फिर जो मानसून है वो रफ्तार पकड़ता हुआ नजर आ रहा है और अब जो नुकसान की जो खबरें हैं वो भी लगातार बढ़ती जा रही है। फिलहाल बीते कल और परसों जो हुई बारिश उससे ज्यादा नुकसान की खबर अभी तक सामने नहीं आई है, लेकिन जो himachal pradesh में अभी भी जो सड़कें हैं वो लगातार कुछ बंद चल रही है। कई इलाकों में खासतौर पर मंडी में जो है सबसे ज्यादा बारिशें जो सड़कें वो बंद बताई जा रही हैं और इसके अलावा शिमला में भी है। कुल मिलाकर बात की जाए तो अभी तक लैंडस्लाइड और तमाम जो चीजों के बाद अब तक पूरे सीजन के दौरान तकरीबन 185 मौतें himachal pradesh में हो गई हैं और इसमें से तकरीबन 80 से 85 मौतें ऐसी हैं जो बरसाती आपदा के कारण हुई है। तो इसके अलावा करीब 325 के करीब जो लोग हैं वो इंजर्ड हुए हैं।
जी
और बात घरों की करें तो घरों को भी काफी नुकसान हुआ है। जो फुल्ली डैमेज्ड है, 25 से ज्यादा घर पूरी तरह से तबाह हुए हैं।
जी
48 के करीब घर ऐसे हैं जो जिनको आंशिक रूप से नुकसान पहुंचा है। तो देखिए, नुकसान भी अब लगातार बढ़ता जा रहा है और यही स्थिति सड़कों की है, पेयजल व्यवस्थाओं की है। शिमला में भी जो उठाऊ जल परियोजनाएं हैं जहां से पानी आता है वहां पर गाद भर गई है। ऐसे में अब जो ग्रेविटी वाटर है, जहां पर जो नेचुरल सोर्सेज से जो वाटर आता है, अब उसको लोगों तक पहुंचाने का काम किया जा रहा है। तो निश्चित तौर पर प्रशासन के लिए मुश्किल बड़ी है। मौसम लगातार खराब चल रहा है और आने वाले दिनों में क्योंकि अब ये उम्मीद की जा रही है कि मौसम सही होगा तो ये दुरुस्तीकरण का जो काम है और रेस्क्यू ऑपरेशन जो अभी फिलहाल himachal pradesh में चल रहा है सबसे महत्वपूर्ण, उसको तेजी मिलेगी और लोगों को जो है निकाला जा सकेगा। जी।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद रॉबिन आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। तो फ्लैश फ्लड को लेकर के भी प्रदेश के मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है। और बड़ी खबर का रुख करेंगे, सरकाघाट में सड़क हादसा हुआ है, ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं। दुर्घटना में सरकारी ठेकेदार की मौत हुई है। लोगों ने पीडब्ल्यूडी को इसके पीछे जिम्मेदार ठहराया है। सरकाघाट विधायक ने भी विभाग पर आरोप लगाए हैं। सरकाघाट में सड़क हादसा हुआ, ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं। और इस दौरान ठेकेदार की मौत की जानकारी भी सामने आ रही है। तो वही मंडी से हमारे सहयोगी धर्मवीर हमारे साथ जुड़ गए। धर्मवीर, जिस तरह से सरकाघाट में सड़क हादसा हुआ है और अब सीधे तौर पर विभाग की लापरवाही से बताया जा रहा है, फिलहाल क्या कुछ जानकारी इस मामले पर, क्या एक्शन लिया गया है?
जी बता दें कि पटड़ी घाट ज्वाली गहरा पनियाली सड़क पर यह हादसा हुआ है और लगातार यहाँ पर यह सातवीं घटना है जिसमें जो है अब जो है बीते दिनों की बात करें तो शुक्रवार रात को यह घटना हुई है और यहाँ पे एक सरकारी ठेकेदार की मौत हो गई है। इस घटना के दौरान बताया जा रहा है कि यहाँ पर पीडब्ल्यूडी विभाग से किसी भी तरह की पैराफिट नहीं लगाई गई है, जिसकी वजह से यहाँ पे लगातार हादसे हो रहे हैं। और इस हादसे पर जो है स्थानीय विधायक जो सरकाघाट के विधायक हैं दिलीप ठाकुर, उन्होंने भी जो है रोष जताया है अधिकारियों के खिलाफ भी। बार बार उन्हें निर्देश देने के बाद भी यहाँ पे पैराफिट नहीं लगाया जा रहा है, जिस कारण जो है अकारण ही लोग जो है यहाँ पे हादसों का शिकार हो रहे हैं। वहीं अगर इस घटना की बता दें कि यहाँ पे इसके अलावा 2 लोग घायल भी हुए थे। कार में 3 लोग सवार थे, जिसमें से जो है सरकारी ठेकेदार जो कुलदीप जिनका नाम बताया जा रहा है, यह गाड़ी को ड्राइव कर रहे थे और इस दौरान जो है इन्हें जो है गहरी चोटें आती है और अस्पताल जो है रुआलसर अस्पताल में इन्होंने उपचार के दौरान जो है दम तोड़ा है।
जी
जी
अब बिल्कुल, लेकिन अब जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि हादसे के दौरान एक मौत भी हुई है, इसके बाद क्या प्रशासन गंभीर नजर आ रहा है? क्या जो विभाग के अधिकारी हैं वो इस मामले को लेकर गंभीर नजर आ रहे हैं?
जी बता दें कि एक बार फिर से जो है सरकाघाट के विधायक दिलीप ठाकुर ने अधिकारियों को निर्देश दिए कि वहां पर घटनास्थल का दौरा किया जाए और वहां पे जो स्थिति है, जो जहां पे घटनाएं सामने आ रही हैं उस मोड़ पे जो है पैराफिट लगाया जाए।
जी
इस तरह के निर्देश जो है विभागीय अधिकारियों को दिए गए हैं। अब देखना होगा कि कितने जो है मुस्तैद होते हैं विभागीय अधिकारी और कब तक जो है यहाँ पे जो है रेलिंग लग पाती है, पैराफिट लग पाते हैं। जी।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद धर्मवीर आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी हम तक पहुंचाने। तो वही खबरों में आगे बढ़ेंगे, जहां शिमला में सर्च ऑपरेशन जारी है। पुलिस की ओर से सर्च ऑपरेशन जारी किया गया है, रिट्रीवल ऑपरेशन भी जारी कर दिया गया है। प्रदेश में अभी भी 55 से ज्यादा लोग लापता हैं। प्रदेश में 128 सड़कें बंद हैं, 44 बिजली योजनाएं बाधित हो चुकी हैं, जबकि 67 जलापूर्ति योजनाएं भी प्रभावित हुई हैं। तो लगातार एक तरफ जहां सड़क बहाली का काम जारी है, तो वहीं लापता लोगों की तलाश भी लगातार की जा रही है। तबाही के बाद सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है, लेकिन अभी भी आपको बता दें कि 55 से ज्यादा लोग लापता हैं। पुलिस की ओर से सर्च ऑपरेशन जारी है और ये तस्वीरें भी आपको दिखा रही हैं। रिट्रीवल ऑपरेशन भी जारी रखा गया है। प्रदेश में 55 लापता लोगों की तलाश जारी है। अभी भी 128 सड़कें बाधित हैं, 44 बिजली योजनाएं बाधित है और इसके अलावा आपको बता दें कि 67 जल आपूर्ति योजनाएं भी तबाही से प्रभावित हुई हैं। शिमला में सर्च ऑपरेशन जारी है। तो वहीं शिमला के सुन्नी लुहरी हाइड्रो प्रोजेक्ट प्रभावितों ने किसान सभा के बैनर तले छोटा शिमला से सीएम आवास ओक ओवर तक रोष रैली निकाली। इस दौरान उन्होंने ओक ओवर में सीपीआईएम नेता राकेश सिंघा की अगुवाई में cm sukhu से मुलाकात की और साथ ही मुख्यमंत्री से प्रभावित लोगों को राहत देने की मांग उठाई। मुख्यमंत्री ने विद्युत परियोजनाओं पर सख्ती दिखाई। उन्होंने कहा कि अगर तय रॉयल्टी के आधार पर सरकार और कंपनी के बीच सहमति नहीं बनी और लोगों के हितों का ध्यान नहीं रखा गया तो सरकार एसजेवीएनएल के तीनों लुहरी, सुन्नी और धौला सिद्ध हाइड्रो प्रोजेक्ट का अधिग्रहण करेगी।
प्रभावित लोग जो मिलने आए, राकेश सिंघा जी हमारे पूर्व विधायक है, इनके साथ ये डेपुटेशन मिलने आया है। और जब मैं रामपुर गया था तो मैंने इनकी ये बात को सुना था। ये जो पिछली भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने SJVNL के साथ जो समझौता किया, उस समझौते के तहत himachal के जो इंटरेस्ट थे उनकी अनदेखी की गई है। पावर पॉलिसी में ऐसा बदलाव किया गया जिससे himachal pradesh को बहुत बड़ा नुकसान हुआ। हमारी सरकार बनने के बाद हमने लूरी, सुन्नी, धोलासीद और इन पावर प्रोजेक्ट के MOU का आंकलन किया। आंकलन में क्या पाया, पिछली सरकार ने किस आधार पर MOU किया? पिछली सरकार ने इस आधार पर MOU किया कि हम GST भी नहीं लेंगे, जो 12% फ्री रॉयल्टी मिलती है वो हम 12-15 साल बाद लेंगे और जीवन भर प्रोजेक्ट SJVNL के पास ये चार चले जाएंगे। हमारी सरकार बनने के बाद मैंने उसको ऑब्जेक्ट किया और पिछले दिनों मनोहर लाल खट्टर जी से जब मेरी मुलाकात हुई, मैंने उन्हें स्पष्ट तौर पर कह दिया कि अगर 12, 18, 30 और 40 साल बाद himachal के लोगों को ये प्रोजेक्ट नहीं मिलता तो हम इस MOU को आगे लागू नहीं करेंगे। मैंने मनोहर लाल खट्टर जी से भी बात की और मैंने उन्हें स्पष्ट कहा कि अगर हमें इस आधार पर आप हमारे साथ MOU द्वारा करने को तैयार है तो हम रेडी है, वरना इन तीनों प्रोजेक्ट को हमारी सरकार टेक ओवर करेगी। मैं कहना चाहता हूं, पिछली सरकार देखिए, बड़े बड़े होटल वालों को भी मुफ्त कनेक्शन मिलता था। मतलब ग्रामीण क्षेत्र में himachal pradesh में 60% होटल आ चुके हैं, चाहे वो कसौली की बात है, चाहे शिमला के बाहर पंचायत एरिया के बाहर की बात है, चाहे कुल्लू मनाली की बात है। ये सरकार कितनी असंवेदनशील है कि उनसे पानी का बिल भी नहीं लेती थी। हमारी सरकार ने कहा चाहे वाइल्ड फ्लावर हॉल है, चाहे ताज है, चाहे जितने भी होटल है जो ग्रामीण क्षेत्र से बाहर है, उन किसी के हिसाब से प्रति किलो लीटर के हिसाब से हम पैसे लेंगे और जो पैसा आएगा उससे पानी की क्वालिटी में हम सुधार करने की दिशा में आगे बढ़ेंगे।
वहीं bjp के प्रदेश अध्यक्ष rajeev bindal ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस दौरान उन्होंने प्रदेश सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि सुक्खू सरकार सत्ता में आने के बाद जनता विरोधी फैसले ले रही है। तो वहीं उन्होंने ये भी कहा कि चुनाव के वक्त सरकार के पास अपार धन हो जाता है, लेकिन चुनाव के बाद ये सरकार आर्थिक स्थिति खराब होने का हवाला देती है और जनता पर टैक्स का बोझ डाल देती है।
वर्तमान congress की श्री sukhvinder singh sukhu जी के नेतृत्व वाली सरकार बहुत सारे ऐसे अजूबे कर रही है। जब कभी चुनाव आता है तो सरकार के पास अपार धन हो जाता है और बहुत सारी घोषणाएं सरकार करती है और ऐसा प्रतीत होता है जैसे सरकार खैरात बांटने के लिए पूरी तरह से चौकस हो गई है और वो घोषणाएं हों, गारंटियां हों, उनकी खूब भरमार होती है और खूब जोर जोर से गारंटियां दी जाती हैं। और जैसे ही चुनाव चला जाता है वैसे ही सरकार की आर्थिक हालत खराब हो जाती है और जनता के ऊपर टैक्स लगाने का बोझ शुरू हो जाता है।
तो वहीं आईजीएमसी शिमला और चमियाना में विभिन्न श्रेणियों में 489 पदों को भरने की सरकार ने बीते दिन कैबिनेट बैठक में मंजूरी दे दी। इन पदों के भरने से लोगों को काफी राहत मिलेगी और खासकर आईजीएमसी में नर्सों और डॉक्टरों की जो कमी थी वो भी अब दूर हो जाएगी। तो वहीं इन पदों को भरने के लिए आईजीएमसी के एमएस डॉक्टर राहुल राव ने मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री का आभार जताया।
पिछले कल जो कैबिनेट मीटिंग हुई उसमें हम मुख्यमंत्री ठाकुर sukhvinder singh sukhu जी और एचएम साहब, सीपीएस हेल्थ, हम सब का आभार प्रकट करते हैं और धन्यवाद कि आईजीएमसी का उन्होंने कि जो उनका एक विजन है कि इसको एक स्टैंड अलोन यूनिट और himachal pradesh का प्रीमियर इंस्टीट्यूट बनाना है, उसके मद्देनज़र उन्होंने हमें, जो कि हमारी काफ़ी लंबे से डिमांड थी इस समय से कि हमारे पास शॉर्टेज ऑफ स्टाफ है, तो मुख्यमंत्री जी को जब हमने अवगत कराया तो मुख्यमंत्री जी ने उसमें हमें एश्योरेंस दी थी और जो कि कल कैबिनेट में हुआ, हमें लगभग 500 पोस्टों के आसपास 489 पोस्ट टोटल हमें सैंक्शन हुई है, जिसमें कि जो मुख्यमंत्री जी का एक विजन था कि इमरजेंसी सर्विसेज को आपने स्ट्रेंथन करना है, वार्ड्स में आपको सिस्टर्स को एक नेशनल जो नॉर्म्स हैं उसके हिसाब से नर्सेज भरनी है, उसके अंतर्गत जो कि हमारे पास अभी लगभग 400 पोस्टों के आसपास खाली थी, मुख्यमंत्री जी एक उसमें हमारे को 400 पोस्टें स्वीकृत किए हैं। हम पूरे आईजीएमसी प्रशासन की तरफ से पूरी सरकार का धन्यवाद।
तो वही himachal pradesh के बेरोजगार शारीरिक शिक्षक पिछले 7 सालों से नौकरी का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन सरकार की ओर से खाली पदों को भरा नहीं जा रहा। अब बेरोजगार शारीरिक शिक्षक संघ ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और 11 दिनों से लगातार अनशन पर बैठे हैं। तो वहीं बेरोजगार शारीरिक शिक्षकों ने चौड़ा मैदान में रोष रैली निकाली और साथ ही सरकार से 870 रिक्त पदों को जल्द भरने की मांग उठाई।
bjp गवर्नमेंट ने सर इन्होंने कोर्ट में स्टे ले लिया, congress सरकार। हमें देखते हुए सर आज 22-23 साल हो ट्रेनिंग किया हुआ है।
घर का खर्चा अगर बताएं तो किस तरह
घर का खर्चा सर बड़ी मुश्किल चले आए मनरेगा में मजदूरी।
दिहाड़ी लगा रहे हैं। हाँ, वो दिहाड़ी है सर।
तो वहीं हमीरपुर के विधायक आशीष शर्मा ने प्रदेश सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि प्रदेश की सरकार सुख की सरकार नहीं बल्कि दुख की सरकार है। वहीं उन्होंने सरकार की ओर से पानी का बिल वसूलने पर भी जुबानी हमला बोला। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार की ओर से जनहितैषी योजनाओं को बंद किया जा रहा है।
विधानसभा क्षेत्र में उस तरह की कोई घटना घटित नहीं हुई है, उस पर प्रभु की कृपा है कि ऐसी कोई इस तरह की घटना नहीं हुई। लेकिन जहाँ पे ये घटित हुआ है, जिस तरह से कई लाइफ जो है, कई हमारे himachal pradesh के जो लोग हैं, कईयों को अपनी जान गंवानी पड़ी है, मैं उनके लिए आपके चैनल के माध्यम से संवेदना प्रकट करता हूँ। उनके परिवारजनों को मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनको प्रभु शक्ति दे इस दुख को सहने की और उनकी आत्मा को शांति दे। और मेरे यहाँ पे विधानसभा क्षेत्र में इस तरह की बरसात अभी तक देखने को नहीं मिली है कि किसी तरह का नुकसान हुआ हो। और जहाँ पे जो लगते हुए क्षेत्र हैं, जैसे ब्यास नदी है यहाँ, या वहाँ पे अगर सरकारी मशीनरी का कोई नुकसान हुआ है तो वो विभाग द्वारा जो है वो बता भी दिया जाएगा। और थोड़ा बहुत वो जल शक्ति विभाग का कोई नुकसान हुआ है तो बाकी किसी तरह की कोई ऐसी सूचना मेरे ध्यान में नहीं है। देखिए, ये सरकार झूठ की सरकार है, ये सरकार सुख की नहीं दुख की सरकार है। और ये बात लोगों को समझनी पड़ेगी कि इस सरकार में किसी भी जन कल्याण की उम्मीद लोग ना रखें इस सरकार से। जो सरकार ये बोल के सत्ता में आई कि हम युवाओं को नौकरियां देंगे, महिलाओं को 1500 रुपये देंगे, 1 लाख नौकरी देंगे, 100 रुपये लीटर दूध खरीदा जाएगा। आज दूध खरीदना तो दूर की बात है, आज जो है लोगों से पानी के बिल भी इन्होंने बोला कि पानी के बिल का भी भुगतान किया जाना है। बिजली के बिल लोगों को आने लग पड़े हैं। जो 125 यूनिट पिछली सरकार ने फ्री में दिए थे, जयराम जी की सरकार ने 300 यूनिट इन्होंने वादा किया था, लेकिन वो भी बिल लग पड़े आने। पुलिस कर्मचारियों का किराया बसों में लेने लग पड़े हैं, वो भी सब्सिडी इन्होंने ख़त्म कर दी। हालांकि पुलिस कर्मचारियों का उनकी तनख्वाह से वो पैसा कटता था, लेकिन तब भी इनको उस चीज़ का भी कोई जो इन्होंने जो डिसीजन लिए ना कि उस तरफ देखा। और चाहे वो गरीब तबके की बात करें, कामगार बोर्ड की कापियाँ बंद हैं।
चलिए himachal की खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। यहाँ पे रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।